आज हम बनाएँगे आलू और करम कल्ले की बहुत ही स्वादिष्ट सब्ज़ी। इसके लिए हम प्याज लेंगे, टमाटर कट कर लेंगे और बंद गोभी कट कर लेंगे। इसे बंद गोभी, करम कल्ला दोनों ही बोलते हैं। अब एक बर्तन में ऑयल डालें। मैं यहाँ पर टू टेबल स्पून ऑयल ले रही हूँ। ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरा हमेशा तेल गर्म होने के बाद ही डालें। अब हम इसमें प्याज ऐड करेंगे। प्याज को सुनहरा कर लें। प्याज सुनहरी हो जाने के बाद बंद गोभी डाल देंगे। बंद गोभी को ढककर दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे ये अपनी क्वांटिटी से और कम हो जाएँगे। अब इन्हें भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए। अब इसमें हम हल्दी डालेंगे, नमक, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला, धनिया पाउडर, चॉप टोमेटो ऐड करके हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे और पाँच मिनट के लिए पकने देंगे। यहाँ पर मैंने बड़े साइज़ के आलू कट कर लिए हैं। गरम कल्ले को भून लेंगे। मसाले का फ्लेवर भूनने से उभर के आता है। अब हम इसमें आलू ऐड करेंगे और पानी ऐड करेंगे और ढककर आलू गलने तक पका लेंगे। आलू अच्छे से गल गया है। गरम कल्ले की सब्ज़ी बन गई है। अब हम इसे सर्व करेंगे। सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल लिया है। recipe पसंद आई हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ, बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक पहुँच सकें।